नमस्कार दोस्तों, रास्ते में देखोगे तो बहुत सारे सीन चलते रहते हैं कि बुज़ुर्ग इंसान की हरकत देखोगे कि कई सारे लड़की चल रही हैं रास्ते में, तो फिर बुज़ुर्ग इंसान ने क्या किया कि स्कैन करते रहते हैं, आंखों से अपना आत्मा को तृप्त कर रहे हैं, या फिर रास्ते में जो पोस्टर लगे रहते हैं ऊपर में उसे देखकर ऐसे देखते रहते हैं। और भी तुम्हारे जो भी सीन होते हैं बस में या फिर ट्रेन में, क्या होता है कि लड़की की फ़ोटो लेना, बुज़ुर्ग लोग, बुज़ुर्ग इंसान करते हैं ऐसा। लेकिन ऐसा क्यों है? हम यहाँ पे बात कर रहे हैं इंसानों की। देखोगे कि जो भी एज ग्रुप होते हैं, 10, 20, 30, 40, 50, जो भी एज ग्रुप होते हैं, उन सभी लोगों में सेक्सुअल डिज़ायर होता है, एक सेक्सुअल डिज़ायर होते हैं, एक नॉर्मल सी चीज़ है, बायोलॉजिकल चीज़ है। इस इंफॉर्मेशन को हम डिनाई नहीं कर सकते कि इसके अंदर नहीं होते, सबके अंदर होते हैं। लेकिन जो चीज़ अलग बनाते हैं लोगों को वो है उनके मर्यादा में रहना, एक डिग्निटी बना के रखना। जो इंसान ऐसा कर, करने में फेल हो जाते हैं उसे इंसान की कैटेगरी में हम नहीं रख सकते। अगर देखोगे कि 10 से लेकर 20 में जो भी जो भी बच्चे आते हैं, जो भी स्टूडेंट या फिर जो भी इंसान आते हैं, उनके थॉट क्या है? उनके थॉट बहुत ही अलग होंगे जो एज़ कम्पेयर टू जो भी 50 साल के जो भी लोग होते हैं। उनके थॉट क्या होंगे कि एक रोमांटिक थॉट आएंगे, लस्टफुल थॉट भी आएंगे। क्या होता है कि मूवीज़ उन्हें जो दिखाती हैं वही थॉट वो अपनाते हैं। मूवीज़ में रोमांटिक एस्पेक्ट दिखाए जाते हैं और उनके लिए दुनिया नहीं है, और इन सब चक्कर में वो कभी थे नहीं, इसलिए वो सब कुछ नया लगता है। और इसके लिए क्या होता है कि रोमांटिक भावना को वो प्रायोरिटी देता है। लेकिन जो इंसान 50 में है या फिर उससे ज़्यादा है, उनके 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 नज़र में दुनिया कैसे होंगे? उनके अंदर तो वो रोमांटिक थॉट नहीं आएंगे, उसके अंदर आएंगे लस्टफुल थॉट। वो पहले से एक रिलेशनशिप में रह चुके हैं, अभी भी हैं, फैमिली से बहुत कुछ देख चुके हैं, एक्सपीरियंस कर चुके हैं, बहुत कुछ देखे भी हैं। तो फिर ऐसा तो नहीं है कि दुनिया बिल्कुल नहीं है। एक 18 साल की उम्र में जो भी लड़के लड़के होते हैं उनके जैसा विजन तो नहीं होंगे, बहुत अलग होंगे, बहुत डिफरेंट होंगे। और इसके लिए उनका जो थॉट है वो भी अलग होंगे। कि जैसे मैंने पहले बताया कि लस्टफुल थॉट उनके अंदर भी होता है। अगर उनके मोबाइल चेक करोगे, ब्राउज हिस्ट्री चेक करोगे तो फिर पता लग जाएगा, एक सेकंड में लग जाएगा कि वो क्या सोचते हैं। लेकिन ये देखकर हम डिटरमाइन भी नहीं कर सकते वो कैसा इंसान है, क्योंकि हर किसी में तो ये थॉट आएंगे, हर किसी में आते हैं। हर किसी के ब्राउज हिस्ट्री तुम चेक करोगे तो फिर देखोगे एक ना एक वीडियोस देखी जाएंगे। तो बात यह है कि अलग कैसे होंगे, एक इंसान को अलग दृष्टि से कैसे देख सकते हैं। अगर वो इंसान डिग्निटी बना के रखते हैं, मर्यादा में रहते हैं, तो फिर बहुत अच्छी बात है, उसे एक रिस्पेक्टेबल ह्यूमन के तौर पर हम देख सकते हैं।
लेकिन जो इंसान ये करने में फेल होते हैं उसे हम रिस्पेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन हमने क्या किया, बचपन से लेके एक परसेप्शन हमने बिल्ड करके बैठे हैं कि जो इंसान समझदार होते हैं, मतलब जो भी बुज़ुर्ग इंसान होते हैं, पचास के ऊपर जो भी ऊपर के जो भी इंसान होते हैं, पचास के, साठ के, सत्तर के, हमें लगता है कि वो समझदार है। हो सकता है समझदार भी हो सकते हैं, बहुत कुछ एक्सपीरियंस करके बैठे हुए हैं, इंटेलेक्चुअल भी हो सकते हैं, पावरफुल इंसान भी हो सकते हैं, किसी बड़े पोजीशन में अपने रौब जमाने वाले इंसान भी होते हैं, पैसे वाले इंसान भी होते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उन्हें इस बात की भी समझ है। किसी किसी इंसान में होते हैं, किसी किसी इंसान में नहीं होते। वो अपने लस्टफुल थॉट के अकॉर्डिंग वो बिहेव करते हैं दूसरे लोगों के साथ। इसलिए तो देखोगे कि न्यूज़ में, अखबार में कभी सारे न्यूज़ आते हैं कि देखोगे जो पावरफुल इंसान है, पैसे वाले इंसान है, वो लड़की को ऑफ़र कर रहा है, कुछ ऐसे चीज़ ऑफ़र कर रहे हैं जो बिल्कुल समाज की दृष्टि से बिल्कुल वो गुनाह है। ऐसे खबरें देखने को मिलती हैं। तो इसका मतलब तो ये नहीं है कि जो समझदार इंसान जो बैठे हुए हैं उस उनके अंदर ये थॉट नहीं आ सकते। वो एक अलग चीज़ है और ये एक अलग चीज़ है। जो इंसान ऐसे अपने लस्टफुल थॉट के अकॉर्डिंग बिहेव करते हैं वो इंसान की कैटेगरी में नहीं आते। और हम क्या सोचते हैं कि ये इंसान इतनी बड़ी बड़ी बातें करता है, ये इंसान बहुत ही समझदार है, problem solving करता है, फाइनेंस में इतना सारा ज्ञान है, पैसे हैं, पावर है, और कितने चैरिटी चैरिटी चलाते हैं, लोगों को रिस्पेक्ट करते हैं, तो इनके अंदर ये थॉट कहाँ से आएंगे? और आते भी हैं, वो अपने कंट्रोल में रखता है क्योंकि वो अच्छे इंसान हैं, है ना। तो फिर ये वाले केस तुम्हारे सामने क्यों आते हैं कि लोग ऐसे बुजुर्ग इंसान वो लड़कियों के फ़ोटो ले रहे हैं, ऐसे ऐसे ऑफ़र कर रहे हैं, तो ये वाले न्यूज़ क्यों देखने को मिलता है? क्या होता है कि ज़्यादातर लोगों को पता हो जाता है कि वो एक बुज़ुर्ग इंसान है और वो लोगों से बच सकते हैं, चाहे वो कुछ भी कर ले, लेकिन वो अपना उम्र की जो एक गाथा है वो सुना के वो बच सकते हैं, लोग उन्हें छोड़ देंगे क्योंकि वो एक बुज़ुर्ग इंसान है, तो फिर रिस्पेक्ट के तौर पर हमें उसे छोड़ देना चाहिए। इससे अच्छा तो ये है कि जो कम उम्र वाले लड़के होते हैं वो ज़्यादा ट्रस्टेबल होते हैं, लोग उन पे ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं क्योंकि उनके अंदर टॉक्सिक भावना होती है, सबके अंदर होती है, लेकिन बहुत ही लोअर लेवल में, हायर लेवल में ये भी वेरिंग करते हैं ना। जो अठारह साल की उम्र के जो लड़के होते हैं, जैसे मैंने बताया कि उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ लस्टफुल थॉट नहीं आते, उसके अंदर रोमांटिक थॉट आते हैं, लड़कियों के प्रति वो कैसे बिहेव करते हैं ये सब कुछ वो देखता है। हाँ, होता है कभी कभी कि बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, अगर वो कुछ ऊंच नीच उससे हो गई तो फिर उसे गलती का नाम दे सकते हैं, उन, उनसे गलती हो गई ये कह सकते हैं। लेकिन जो इंसान ऐसे आधे से ज़्यादा उम्र वो बीत चुके हैं और बहुत सारे एक्सपीरियंस करके बैठे हुए हैं, उनके अगर उनसे कुछ हो जाए तो गलती नहीं कह सकते, वो सीधे एक क्राइम ऑफेंस कह सकते हैं, एक क्रिमिनल एक्टिविटी कह सकते हैं।
है ना। बस कहने का मतलब, वीडियो का पॉइंट बस यही है कि जो भी इंसान होते हैं, जो कम उम्र वाले लोग होते हैं या फिर बुज़ुर्ग इंसान होते हैं, हर कोई हर किसी के अंदर थॉट आते हैं, लेकिन वो कितने मर्यादा में रहते हैं ये ये वाली बात ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये पहचानना सीखना होगा। कभी कभी ऐसा होता है कि लोग लड़की की मदद करने जा रहे हैं लेकिन लड़की ट्रस्ट नहीं कर पा रही है, इसके लिए क्योंकि हमने कैटेगराइज कर दिया है ना, जो बुजुर्ग लोग होते हैं कुछ लोग के वजह से सारे लोगों को हम एक कैटेगरी में डाल देते हैं, हमें लगता है कि सब एक जैसे हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। हर कोई एक जैसा नहीं होता, अच्छे इंसान भी होते हैं, बुरे इंसान भी होते हैं।